Hello everyone, welcome to Lucky Education. और आज हम डिस्कस करेंगे, बहुत ही सुंदर टॉपिक है और टॉपिक का नाम है नाटो। नाटो आपने देखा होगा पिछले कई मतलब दिनों से बहुत ज़्यादा न्यूज में है। अभी रसिया ने यूक्रेन पर अटैक किया है, आपको पता है दो महीने से ज़्यादा हो चुके हैं, एक लड़ाई वहाँ पे चल रही है। रिसेंटली दो देश फिनलैंड और स्वीडन, उन्होंने भी नाटो को ज्वाइन करने की मतलब क्या की है, बात की है। ये तो करंट के हिसाब से, अभी मैं करंट वाली बात पे भी आऊँगा, क्यों करंट में नाटो न्यूज में है ये मैंने अभी बता दिया। एक तो रशिया यूक्रेन का वॉर चल रहा है जिसकी वजह से पूरी दुनिया में उथल पुथल हुई पड़ी है। दूसरा, अभी रिसेंटली दो देश हैं, छोटे छोटे नॉर्डिक कंट्रीज हैं, फिनलैंड और स्वीडन, इन्होंने भी कह दिया कि हम भी नाटो को ज्वाइन करेंगे। एनीवे, तो दूसरी चीज़, जो भी बच्चे Political Science के हैं या जो भी लोग गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उसके लिहाज से भी नाटो जो टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आने वाले एग्जाम्स में बहुत सारी चीज़ें पूछी जाएंगी। फैक्ट तो आप कहीं से भी इसको कलेक्ट कर लोगे, फैक्ट मैंने यहाँ पे लिख भी दिए। फैक्ट से ज़्यादा ज़रूरी है इसकी आत्मा को समझना कि नाटो का राइज कैसे हुआ, किस कंडीशंस में नाटो बना था, बनाने का पर्पज क्या था, वो सारी चीज़ मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो एक बार एक बार बैकग्राउंड देखते हैं। बैकग्राउंड में हम समझेंगे नाटो के अलावा बहुत सारी चीज़ें और भी आपको सीखने को मिलेंगी। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं वर्ल्ड वॉर सेकंड। कहाँ से स्टार्ट करते हैं? World war second. Second world war चल रहा था, आप सबको पता है। सेकंड वर्ल्ड वॉर 1939 से 1945 के बीच में सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ था। और सेकंड वर्ल्ड वॉर के दौरान आपको पता है पांच देश, दो गुट थे। एक तो था आपका गुट में अगर मैं बताऊं, एक तरफ थे आपकी एक्सिस पावर्स, एक तरफ थी आपकी एक्सिस पावर्स और दूसरी तरफ थी आपकी अलाइड पावर्स। ठीक है, एक्सिस पावर्स में आपको देखने को मिलेगा तीन पावर थी, एक तरफ था जर्मनी, दूसरी तरफ था इटली और एक था जापान। ठीक है, और अलाइड पावर्स में आप देखोगे, अलाइड पावर्स में चार पांच देश बड़े इंपॉर्टेंट हैं। एक तो है यूके और दूसरा है आपका यूएसएसआर और यूएसए, इसके अलावा फ्रांस, ये देश हुआ करते थे। यूएसएसआर को ध्यान रखना, आज की डेट में हम क्या बोलते हैं, रशिया बोलते हैं, ये चीज़ आप ध्यान रखना। तो सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ। सेकंड वर्ल्ड वॉर में अलाइड फोर्सेस ने एक्सिस पावर्स को हरा दिया और सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया। फिर सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद एक इंपॉर्टेंट घटना क्या हुई, यूएनओ का फॉर्मेशन हुआ। यूएनओ क्या है? United Nations, United Nations Organisation, United Nations Organisation. ध्यान रखना, बिल्कुल बेसिक से मैं बताऊंगा, बिल्कुल गहराई से बताऊंगा कैसे मतलब इसका राइज हुआ। तो सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ, इस सेकंड वर्ल्ड वॉर के दौरान करोड़ों लोग मारे गए, पाँच छः करोड़ लोग मतलब डायरेक्टली क्या हो जाते हैं, उनको डेथ हो जाती है और बहुत सारे लोग अफेक्टेड होते हैं पूरी दुनिया में, आ, बहुत ज़्यादा लॉस हुआ इसका। तो सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म होने के बाद दोबारा ऐसा वॉर ना हो, इससे पहले वर्ल्ड वॉर वन भी हो चुका था। कमेंट करके बताइए वर्ल्ड वॉर वन कब हुआ था। तो सेकंड वर्ल्ड वॉर होने के बाद फिर एक नीड महसूस की गई कि यार एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन बनाया जाए जो वर्ल्ड वॉर थ्री को ना होने दे, फ्यूचर में ऐसी कोई लड़ाई ना हो। तो उसके लिए बनाया गया यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन। कब बनाया गया था मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, 24 अक्टूबर फोर्टी फाइव इस दिन हमारा यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया था, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन बनाया था। इसलिए हम हर साल 24 अक्टूबर को हम यूएनओ डे मनाते हैं, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन का डे सेलिब्रेट करते हैं। इंडिया इंडिया यूएनओ का मेंबर है। और एक क्वेश्चन मैं बताया था यूएनओ के बारे में, आज की डेट में 193 मेंबर कंट्रीज हैं इसके। कितने मेंबर्स हैं? एक सौ तिरानवे कंट्रीज के मेंबर हैं यूएनओ के। बात यहाँ पर हो गई। अब क्या होता है, यहाँ पर थोड़ी सी घटनाएं हो जाती हैं सेकंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पर। क्या घटनाएं हो जाती हैं? यूएसए ने जापान पर क्या गिरा दिया? बॉम्ब गिरा दिया। क्या गिरा दिया? बॉम्ब। कैसा बॉम्ब गिरा दिया? न्यूक्लियर बॉम्ब गिरा दिया। न्यूक्लियर बॉम्ब गिराया गया था जापान के दो शहरों पर, एक तो था हिरोशिमा और दूसरा था नागासाकी। 1945 में गिराए गए थे। हिरोशिमा पे गिराया गया था 6 अगस्त को, नागासाकी पे गिराया गया था 9 अगस्त को। ठीक है, बम गिरा दिए। और पहली बार सेकंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पर ध्यान रखना, पहली बार ऐसा हुआ था न्यूक्लियर बॉम्ब का इस्तेमाल किया गया था। तो न्यूक्लियर बॉम्ब का इस्तेमाल करके यूएसए ने बना बता दिया कि देखो भाई हम हैं सुपर पावर, हमारे सामने आने की कोशिश मत करना। तो ध्यान रखना, यूएसए ने अपना दबदबा यहाँ पर आ, कायम कर दिया, बता दिया दुनिया को yes I am the powerful. ठीक है, आप अपने सामने आने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे जापान सरेंडर कर देता है, दो बम गिराए जाते हैं। रशिया की रेड आर्मी जर्मनी की फोर्सेस को बुरी तरह से पीटती है। और कुल मिला के यह है कि एक्सिस पावर्स यहाँ पे हार जाती हैं, अलाइड पावर्स जीत जाती हैं, बहुत सारा लॉस होता है। उसके बाद यूएनओ बन जाता है। अब घटना क्या होती है, अब जब ये पावर्स हार गई, ठीक है, एक्सिस पावर्स हार गई, तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद पूरी दुनिया में, मैं पूरी दुनिया की बात कर रहा हूँ, पूरी दुनिया में दो ही पावर्स निकल के आई जिनको हमने बोला सुपर पावर। पूरी दुनिया में देखने को मिलेगा सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद। एक तरफ तो था यूएसए और दूसरी तरफ आता है निकल के यूएसएसआर। यूएसए कह रहा है मैं पावरफुल हूँ और यूएसएसआर कह रहा है मैं पावरफुल हूँ। ठीक है, सेकंड वर्ल्ड वॉर होने के बाद जो अब घटना निकल के आएगी असली, वो घटना क्या कहलाएगी, अब स्टार्ट हो जाएगा इन दोनों के बीच में आपस में लड़ाई स्टार्ट हो जाएगी, जिसको हमने नाम दिया Cold War. क्या नाम दे दिया? Cold War. तो सेकंड वर्ल्ड वॉर तो खत्म हो गया। अब ये दो देश दावा कर रहे हैं कि मैं पावरफुल हूँ, यूएसए कह रहा है मैं पावरफुल हूँ और यूएसएसआर कह रहा है मैं पावरफुल हूँ, और इन्हीं के बीच में डायरेक्ट लड़ाई नहीं होती है। Cold War का मतलब क्या होता है, डायरेक्टली लड़ाई नहीं करते हैं, इनडायरेक्टली मतलब एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो एक तरफ तो गुट बन जाता है किसका, यूएसए का, और दूसरी तरफ गुट किसका बन जाता है, यूएसएसआर का। और इन दोनों के बीच में जो लड़ाई चलती है कब से कब तक चलती है, 1945 से 1991 के बीच में लड़ाई चलती है, जिसको हम बोल रहे हैं Cold War. अब हल्की सी चर्चा हम Cold War पे करते हैं। और Cold War के टाइम पर ही ध्यान रखना, Cold War के टाइम पर ही जन्म होता है किसका, नाटो का जन्म होता है। किसका जन्म होता है? इतनी सारी मैंने कहानी इसलिए बताई ताकि आप इसको फ्यूचर में कभी भूलो ना। कब नाटो बना, क्यों बना था, किन परिस्थितियों में बना था, वो परिस्थितियां यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लेना या उतार लेना। मैं थोड़ा सा आपको नाटो के बारे में अब थोड़ा सा या Cold War के बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ तक की कहानी I am sure आपकी बिल्कुल क्लियर हो गई होगी, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको।
So let's discuss a little about Cold War. तो मैंने अभी बताया था कि जैसे ही वर्ल्ड वॉर सेकंड खत्म होता है, वर्ल्ड वॉर सेकंड तो क्या हो गया एंड, इस बार शुरुआत हो जाएगी, बिगिनिंग हो जाएगी, एक नए वॉर की शुरुआत हो जाएगी, बिगिनिंग ऑफ Cold War. किसकी शुरुआत हो जाएगी? Cold War. तो पूरी दुनिया, मैंने बताया था ये पूरी दुनिया है भाई साहब, ठीक है, आ, दुनिया मजा नहीं आया, अब सही है, ठीक है। तो एक तरफ तो आ जाता है यूएसएसआर, यूएसएसआर की मैं फुल फॉर्म लिख देता हूँ, Union of Soviet, Union of Soviet Socialist Republic, ये है यूएसएसआर की फुल फॉर्म, ठीक है। और एक तरफ था अपना यूएसए। तो दो पावर्स के बीच में लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। ध्यान रखना, Cold War का मतलब क्या है, ये दो पावर्स के बीच में। अब Cold War किसके बीच में स्टार्ट हुआ है? Cold War स्टार्ट हुआ है यूएसए के बीच में और यूएसएसआर के बीच में। इन दोनों के बीच में जो लड़ाई स्टार्ट होती है उसी को हमने क्या नाम दिया? Cold War. किसके बाद स्टार्ट हुआ था ये Cold War? World War second के बाद स्टार्ट हुआ था। और Cold War कब से कब तक चलता है? 1945 से 1991 के बीच में चलता है। 1991 में Cold War खत्म हो जाता है। कैसे खत्म होता है एंड कैसे होता है? यूएसएसआर जो है इसका डिसइंटीग्रेशन हो जाता है, डिसइंटीग्रेशन हो जाता है और यूएसएसआर टूट जाता है 15 रिपब्लिक्स, 15 देशों में टूट जाता है, जिसमें सबसे बड़ा देश निकल के आता है रशिया। क्या निकल के आता है? रशिया। और रशिया के आसपास आपने बहुत सारे कंट्रीज देखे होंगे, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ठीक है, ये ताजिकिस्तान, ये जितने भी आसपास के कंट्रीज है रशिया के, ये सब पहले किसका पार्ट हुआ करते थे? यूएसएसआर का पार्ट हुआ करते थे। तो Cold War के दौरान यूएसए और यूएसएसआर में लड़ाई चल रही है। अब यूएसए कह रहा है मैं पावरफुल हूं और यूएसएसआर कह रहा है मैं पावरफुल हूं, तो इनके बीच में एक रेस स्टार्ट हो जाती है। यूएसए की तरफ जो कंट्रीज थे, यूएसए ने एक ग्रुप बना लिया, एक गैंग बना ली, ठीक है। यूएसए की तरफ जो कंट्रीज थे वो थे कैपिटलिस्ट, कैपिटलिस्ट आइडियोलॉजी को फॉलो करने वाले, लिबरल डेमोक्रेसी को फॉलो करने वाले, लिबरल डेमोक्रेसी को फॉलो करने वाले। कैपिटलिस्ट आप जानते ही होंगे, जहाँ पे प्राइवेट चीज़ों को कंट्रोल करता है सिस्टम, उसको हम कैपिटलिस्ट सिस्टम बोलते हैं। और यूएसएसआर कैसा देश था? कम्युनिस्ट देश था, जहाँ पर चीज़ें सरकार के कंट्रोल में होती हैं, या हम कह सकते हैं सोशलिस्ट देश था, जहाँ पर चीज़ें किसके कंट्रोल में होती हैं? लोगों के या सरकार के कंट्रोल में होती हैं। और ये तो इनकी आइडियोलॉजी हो जाएगी। इसके अलावा यूएसए ने क्या किया, कुछ देशों के साथ मिलकर एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन बनाया बनाया ताकि यूएसएसआर को रोक सकें। यूएसए ने क्या किया, कुछ देशों के साथ मिलकर, यूरोपियन कंट्रीज के साथ मिलकर एक देश का निर्माण, एक मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया, मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन। उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम था नाटो। कौन सा ऑर्गेनाइजेशन बनाया? नाटो। NATO kab Bana? यहाँ पर मैंने लिख दिया है, नाटो का एग्जैक्ट सारी डिटेल लिख दी है। 4 अप्रैल 1949, 1949 को नाटो को बनाया गया। नाटो को बनाने का पर्पज क्या था कि यूएसएसआर के बढ़ते हुए प्रभाव को रोका जा सके। यूएसएसआर अपनी आइडियोलॉजी को फैला रहा था, यूएसएसआर चारों तरफ अपनी मतलब कंट्रीज को अपने मतलब पक्ष में ले रहा था।
जो कंट्री यूएसएसआर के प्रभाव में आ रहे थे वहां पर कैसा सिस्टम स्टेब्लिश हो गया, कम्युनिस्ट वाला सिस्टम स्टेब्लिश हो गया। तो नाटो मतलब यूएसए क्या चाहता था कि यूएसएसआर ज़्यादा प्रोग्रेस ना करे, यूएसएसआर की आइडियोलॉजी ज़्यादा फैले नहीं, मैं सुपर पावर रहूँ, मेरी दादागिरी चले। तो इसने क्या कर दिया, एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन बना दिया यूएसए ने, और इस मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या दे दिया, नाटो। स्टार्टिंग में इसमें बारह देश थे। कितने देश थे? बारह देश थे। बारह देशों ने मिलकर नाटो को बनाया था 1949 में, और वॉशिंगटन डीसी यूएसए में ही इसको बनाया गया था। अब इसका पर्पज क्या है, इसमें बारह देश हैं, इसका पर्पज देखो, इसमें ये इंपॉर्टेंट है कि अगर मान लो कोई कंट्री नाटो के एक कंट्री पर अटैक करता है, ध्यान रखना, अगर कोई कंट्री इधर की साइड से, यूएसएसआर की साइड से, अब ये तो आपस में करेंगे नहीं, किस पर अटैक करता है, नाटो के एक भी कंट्री पर अटैक कर देता है। मान लो एक कंट्री इंग्लैंड ले लिया, एक कंट्री पर अटैक करता है, तो नाटो के जितने भी मेंबर हैं ये समझा जाएगा कि ये सब पर अटैक हुआ है और सारे मेंबर मिलके एक साथ उस कंट्री को क्या देंगे, जवाब देंगे। इस प्रिंसिपल को बोलते हैं कलेक्टिव सिक्योरिटी। मैं फिर बता रहा हूं दोबारा से, अगर नाटो के एक भी कंट्री पर किधर भी इधर साइड से इधर साइड से अगर एक भी कंट्री पर अटैक होता है नाटो के एक कंट्री पर, तो ये समझा जाएगा कि नाटो के सारे कंट्रीज पर अटैक हुआ है और सारे कंट्री मिलके उसको जवाब देंगे। ये है नाटो का प्रिंसिपल। तो पहली बात तो बैकग्राउंड आपको समझ में आ गया होगा कि क्यों नाटो बनाया गया था। नाटो बनाने का पर्पस था Cold War के टाइम पर यूएसएसआर के प्रभाव को रोका जाए। NATO क्या है? नाटो पहली बात तो ध्यान रखना एक मिलिट्री अलायंस है। कैसा अलायंस है? मिलिट्री अलायंस है। और यहाँ पर क्या होता है, पर्पज मैंने बताया था किसको काउंटर करना, यूएसएसआर को काउंटर करना, ये इसका पर्पज है। और किस प्रिंसिपल पे काम करते हैं, इसमें एक आर्टिकल है, नाटो का एक आर्टिकल है, आर्टिकल फाइव, ध्यान रखना। आर्टिकल फाइव जब लग जाता है तो ये सारे देश, नाटो के सारे देश मिलके अगर किसी देश ने जिस जिन्होंने इन पर अटैक किया है उसको क्या देते हैं, जवाबी कार्रवाई देते हैं। इनकी सारे देशों की सेना मिलकर उस देश की धुनाई करती है। ये चीज़ आप ध्यान रखना। तो सारे पॉइंट मैं बताता हूँ। पहली बात तो नाटो के फुल फॉर्म है North Atlantic Treaty Organisation, North Atlantic Treaty Organisation. अगर आप देखोगे थोड़ा सा, मैं अगर यहाँ आपको बताऊँ, ये दुनिया, ये है आपका यूरोप, ये है आपका अफ्रीका, ये है आपका नॉर्थ अमेरिका और ये है आपका साउथ अमेरिका। ये कॉन्टिनेंट है, आपको पता होगा। और यहाँ पे जो एस की शेप में जो सी है इसको हम बोलते हैं अटलांटिक सी। क्या बोलते हैं? अटलांटिक सी बोलते हैं। तो अटलांटिक सी का ऊपर वाला हिस्सा कौन सा है? नॉर्थ अटलांटिक। तो इसलिए नॉर्थ अटलांटिक के आसपास जो यूरोपियन कंट्रीज है और नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज है उन्होंने मिलकर बनाया था नाटो। ये चीज़ आप ध्यान रखना। इसलिए इसकी फुल फॉर्म क्या है? नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इसकी दो ऑफिशियल लैंग्वेज है, एक है फ्रेंच और दूसरी है इंग्लिश। ये दो ऑफिशियल लैंग्वेज है, कई बार गवर्नमेंट एग्जाम में पूछी जाती है। कब बनाया गया था इसको? बनाया गया था चार अप्रैल 1949 को। कहाँ पे बनाया गया था? वॉशिंगटन डीसी में। फाउंडिंग मेंबर्स कितने हैं इसके? फाउंडिंग मेंबर्स ट्वेल्व हैं, ध्यान रखना, बारह इसके फाउंडिंग मेंबर्स हैं। हेडक्वार्टर, इसका हेडक्वार्टर कहाँ मिलेगा? ब्रसेल्स। और ब्रसेल्स कहाँ पर है? बेल्जियम में इसका हेडक्वार्टर मिलेगा। टोटल आर्मी आज की डेट में आप देखो तो 30 लाख से, अगर ये जितने भी मेंबर हैं नाटो के सारे मेंबर्स की आर्मी को जोड़ दें 30 लाख से ज़्यादा आर्मी है। अगर उन पर कोई अटैक करता है तो ये 30 लाख की आर्मी अब सोचो क्या कर देगी उसका, इसलिए रशिया डरा हुआ है आज की डेट में, है ना। तो करंट मेंबर्स तीस हैं, ध्यान रखना। और इसका पर्पज मैंने बता ही दिया, यूएसएसआर को रोकना। प्रिंसिपल क्या है, कलेक्टिव सिक्योरिटी पे काम करता है, कलेक्टिव डिफेंस पर काम करता है। अगर कोई एक देश इन पर अटैक करेगा तो ये सारे देश मिलकर उस पर वापस अटैक करेंगे। न्यूज में क्यों है मैंने अभी बता दिया, क्योंकि आपको पता होगा एक देश है यूक्रेन, यूक्रेन ने बोल दिया कि वो नाटो को ज्वाइन करेगा। अब नाटो को ज्वाइन करेगा तो यूक्रेन बॉर्डर पर पड़ता है किसके पे, रशिया के बॉर्डर पर पड़ता है। तो खतरा किसका बढ़ जाएगा, रशिया का बढ़ जाएगा, क्योंकि रशिया के बॉर्डर पर नाटो की फोर्सेस आ जाएंगी। प्लस अब आपने देख लिया यूक्रेन पर तो अटैक कर दिया रशिया ने, दो महीने से ज़्यादा हो गई लड़ाई चल रही है। अभी रिसेंटली दो देश, एक तो है फिनलैंड और एक देश है आपका स्वीडन, फिनलैंड और स्वीडन, इन्होंने भी बोल दिया है कि ये भी नाटो को ज्वाइन करेंगे। तो सिंपल सी बात है, अब रशिया को बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा, तो रशिया ने इनको भी धमकी दे दी है कि आप मतलब बहुत ज़्यादा गलत स्टेप ले रहे हो, इसके बहुत ज़्यादा बुरे परिणाम आपको झेलने को मिलेंगे। तो हमने देख लिया करंट में न्यूज में क्यों है। अच्छा, आप एक क्वेश्चन आएगा आपको कि चलो भाई Cold War जब चल रहा था तो यूएसए ने तो बना दिया नाटो, क्या यूएसएसआर ने कुछ नहीं किया? यस किया था यूएसएसआर ने। तो यूएसएसआर ने भी एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन बना दिया, उसका भी मैं आपको नाम बता देता हूँ। उस मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन का नाम है Warsaw Pact. क्या बना दिया? Warsaw Pact बना दिया, ध्यान रखना। तो नाटो को रोकने के लिए यूएसएसआर ने 1955 में, ध्यान रखना 1955 में क्या बनाया था? Warsaw Pact बनाया था। सेम प्रिंसिपल है, सेम सिद्धांत है, जैसे नाटो है इधर साइड में क्या बन जाता है, Warsaw Pact बन जाता है, ठीक है। तो ये कहानी रही हमारी किसकी, नाटो की। I hope चीज़ें आपको समझ में आई होंगी, I am sure. तो खुश रहो, मुस्कुराते रहो। जय हिंद, जय भारत।